Hey everyone, welcome to Glam Up. यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ पहले मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को बजाना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको most requested actor Mohsin Khan की अब तक की लाइफ जर्नी बताने वाली हूँ, जैसे उनके बचपन से लेकर एजुकेशन से लेकर इस फील्ड में करियर बनाने तक का सफ़र और साथ ही ऐसी बातें जिनसे मोहसिन बहुत डरते हैं और उनके ऊपर लगे इल्ज़ाम का एक किस्सा भी, जब ये सुनने में आता रहा था कि शिवांगी और मोहसिन की लड़ाई बहुत आगे बढ़ गई है और मोहसिन से किस तरह सेट पर टीवी शो के मेकर्स परेशान रहने लगे थे। जानेंगे उनकी लाइफ से जुड़ी इन रूमर्स की सच्चाई भी और साथ ही जानेंगे मोहसिन की लाइफ से जुड़े कुछ अनजाने फैक्ट्स भी। तो बने रहिए इस वीडियो के एंड तक। Mohsin Khan का जन्म 26 अक्टूबर 1991 को नाडियाड गुजरात की एक मुस्लिम फैमिली में हुआ था। पैदा होने पर उनका नाम वसीम रखा गया था, पर उनके फादर ने जल्दी ही उनका नाम बदलकर Mohsin Khan रख दिया। उनकी फैमिली पठानों की फैमिली से बिलोंग करती है और उनके परदादाजी ने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर भी लड़ी थी। बात करें उनकी फैमिली मेंबर्स की तो उनकी फैमिली में उनके फादर अब्दुल वहीद खान, माँ महजबीन खान और सिस्टर जैबा अहमद के अलावा उनके एक brother in law doctor Taha Ahmed और उनका एक छोटा भाई सज्जद खान भी है, जो खुद भी एक एक्टर है। गुजरात में ही मोहसिन की पूरी परवरिश हुई और उनका पूरा बचपन भी वहीं बीता और आज भी वो वहाँ इतना क्लोज है कि वो साल में एक बार अपनी फैमिली से मिलने नाडियाड जरूर जाते हैं। मोहसिन बचपन में इतने शाय लड़के हुआ करते थे कि उन्होंने कॉलेज में एडमिशन लेने तक कभी किसी लड़की से बात तक नहीं की। लेकिन केवल लड़की ही नहीं, मोहसिन बचपन में डॉग्स और बाइक्स और गैस से भी बहुत डरा करते थे। एक बार उन्हें एक डॉग ने काट लिया था, तब से उनके मन में जानवरों को लेकर डर बैठ गया था। पर आज उनकी एक पर्सनल कैट भी है जिसका नाम फरी है। इतना ही नहीं, टीनेज में उनका एक इतना खतरनाक एक्सीडेंट हुआ था जिससे उनके मन में बाइक को लेकर भी इतना डर बैठ गया कि उन्होंने बाइक चलाना ही बंद कर दिया। और जब भी टीवी शोज में आज यदि बाइक सीन्स शूट किए भी जाते हैं तो या तो किसी बॉडी डबल का यूज किया जाता है या फिर बाइक पकड़कर शूट की जाती है। इसलिए मोहसिन केवल कार सीन शूट करने में कंफर्टेबल फील करते हैं। मोहसिन ने अपने बचपन से जुड़े एक इंसिडेंट के बारे में ये भी बताया था कि जब वो एक बार गैस ऑन करने का ट्राई कर रहे थे तो बचपन में गलती से उन्होंने अपनी आंख भी हर्ट कर ली और तभी से कुकिंग करने को लेकर भी उनके मन में इतना डर बैठ गया कि वो बोलते हैं कि कुकिंग करके घर जलाना है क्या। मोहसिन की लाइफ से जुड़ी ऐसी ही इंटरेस्टिंग बातें और भी है जिसे मैं इस वीडियो के एंड में आपको बताऊंगी और उनकी लाइफ से जुड़ी कुछ कॉन्ट्रोवर्सीज भी। खैर, मोहसिन बचपन से ही शाय भले ही थे पर पढ़ाई में बहुत ब्राइट स्टूडेंट रहे और काफी फोकस्ड होकर पढ़ाई किया करते थे। उन्होंने अपनी स्कूलिंग मुंबई के मुंबई चिल्ड्रंस एकेडमी स्कूल से कंप्लीट की और उसके बाद इंजीनियरिंग के लिए ठाकुर पॉलिटेक्निक कॉलेज में अप्लाइड इलेक्ट्रॉनिक्स में एडमिशन लिया और इंजीनियरिंग में उन्होंने 80% मार्क्स स्कोर किए थे। उसके बाद उन्होंने मीठीबाई कॉलेज मुंबई से बीएमएस की डिग्री भी हासिल की। यानी पढ़ाई में उनका हमेशा से पूरा फोकस था और कॉलेज डेज में आते ही उन्होंने स्क्रिप्ट लिखना भी शुरू कर दिया था साथ ही शॉर्ट फिल्म्स बनाना और उन्हें डायरेक्ट करना भी। मोहसिन को वैसे एक्टिंग की इंस्पिरेशन बॉलीवुड एक्टर शाहरुख खान से मिली और वो उनके इतने बड़े फैन हुआ करते थे कि उनकी एक भी मूवी उन्होंने कभी मिस नहीं की। इसी के बाद जब उन्होंने एक्टिंग के बारे में सोचा था तब उन्होंने सबसे पहले 18 साल की उम्र में कॉलेज बंक करके सीएट टायर्स का एक ऐड किया था, जिसके लिए उन्हें 10,000 रुपए का पे चेक मिला था और वो उनकी लाइफ की फर्स्ट सैलरी थी। पर माना जाता है कि जब वो एड टीवी पर रिलीज हुआ था तब मोहसिन उसमें इतने साइडलाइन रखे गए थे कि वो उस एड में स्क्रीन पर ठीक से दिख भी नहीं पा रहे थे। और उसके बाद ही मोहसिन ने डिसाइड कर लिया था कि वो इस तरह के कोई भी एडवर्टीजमेंट्स नहीं करेंगे बल्कि एक्टिंग में अपना करियर बनाएंगे, जिसके लिए उन्होंने एक्टर प्रिपेयर्स ज्वाइन किया। मोहसिन को ये रिश्ता क्या कहलाता है शो में इतना फेम मिला कि सभी को लगता है कि ये ही उनका पहला शो था, जबकि उन्होंने करियर की शुरुआत साल 2014 में असिस्टेंट डायरेक्टर बतौर कोयलांचल मूवी से की थी। जब वो एक्टर प्रिपेयर से एक्टिंग की ट्रेनिंग ले रहे थे उसी दौरान उन्होंने लाइफ ऑफ पाई मूवी का ऑडिशन भी दिया था, बट वो इसमें रिजेक्ट कर दिए गए थे। फिर उन्होंने साल 2014 में यूटीवी बिंदास के शो लव बाय चांस में जिग्नेश के रोल के लिए ऑडिशन दिया और वो उसमें सेलेक्ट कर लिए गए। ये शो उनके एक्टिंग करियर का डेब्यू शो रहा, जिसके बाद उन्हें मेरी आशिकी तुमसे ही में एक छोटा सा रोल निभाने का चांस मिला और स्टार प्लस के शो निशा और उसके कजन्स में उन्होंने रितेश का रोल भी निभाया था। इतने सपोर्टिंग रोल्स निभाने के बाद उन्हें साल 2016 में कार्तिक गोयनका का ऐसा रोल मिला जिसने उनके करियर को ऊंचाइयों पर पहुंचा दिया और आज उनकी फैन फॉलोइंग की कोई लिमिट नहीं है। वैसे टीवी शोज में एक्टिंग के साथ साथ ही उन्हें बहुत सी पॉपुलर ब्रांड्स के टीवी कमर्शियल्स में कास्ट किया गया, जिनमें से लिम्का, सफारी, अपोलो हॉस्पिटल और माइक्रोमैक्स मोबाइल कुछ नाम है। और साल 2019 में ये रिश्ते हैं प्यार के में नजर आने के बाद मोहसिन को लगातार ही म्यूजिक वीडियोस भी मिलते चले गए। पर इतना सक्सेसफुल करियर और इतनी अच्छी फैन फॉलोइंग होने के बाद भी मोहसिन का नाम कंट्रोवर्सी में भी पड़ चुका है। दरअसल साल 2016 में उनको लेकर ये रूमर्स थे कि वो ये रिश्ता क्या कहलाता है के सेट्स पर शूटिंग पर ना आने की खबर पहले से नहीं देते थे, जिससे मेकर्स को बहुत परेशानी उठानी पड़ती थी। रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग एक बार मोहसिन इस तरह शूट से गायब हुए कि नेक्स्ट डे भी शूट पर नहीं आए और जब मेकर्स ने उन्हें कॉल्स किए तो उनका कॉल not reachable था और इसी वजह से उनके शो के प्रोड्यूसर्स उनसे चिढ़ गए थे। वैसे आपको इस बात में कितनी सच्चाई लगती है आप कमेंट करके जरूर बताना, क्योंकि मुझे ऐसा नहीं लगता कि मोहसिन इस तरह कुछ कर सकते हैं, वरना शो के प्रोड्यूसर्स मोहसिन के नखरे सहन न करके उन्हें शो से रिप्लेस कर चुके होते। बात करें मोहसिन की रिलेशनशिप के बारे में तो उनका नाम सिर्फ अभी तक शिवांगी जोशी के साथ ही रिलेशनशिप में रहा है और माना जाता है कि एक इंटरव्यू के दौरान मोहसिन ने उनके साथ अपनी रिलेशनशिप एक्सेप्ट भी की थी, पर बाद में साल 2019 से ये रूमर्स आने लगे कि दोनों का ब्रेकअप हो गया है, जिस पर शिवांगी जोशी ने ये कहा था कि वो ओवर इमोशनल लड़की है और उन्हें रिलेशनशिप टूटने पर बहुत दुख होता है, बट मोहसिन ने इस बारे में कुछ बात नहीं की। इसी बीच ये भी रूमर्स थे कि पहले मोहसिन अपनी वैनिटी वैन शिवांगी के साथ शेयर करते थे, बट बाद में उन्होंने शिवांगी को वैनिटी वैन में आने से मना कर दिया। इस बारे में जब मोहसिन से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि शो में एक फाइट सीन फिल्माया जाना था जिसमें गीली मिट्टी में शूट होना था और उनकी वैन में बाथरूम नहीं था जहां वो उस सीन के बाद शावर ले सके।
इसलिए ही उन्होंने प्रोडक्शन हाउस से बाथिंग एरिया का पोर्शन मांगा था, इससे ज्यादा कुछ नहीं। यहाँ तक कि वो बाद में भी शिवांगी के साथ ही वैनिटी वैन शेयर करते थे और उनका कहना था कि किसी ने जानबूझकर ये रूमर्स उड़ाए थे जिससे उन्हें लोगों के सामने उनके हार्डवर्क से ध्यान हटाकर अनप्रोफेशनल प्रूव किया जा सके। वैसे आपको क्या लगता है शिवांगी और मोहसिन के बारे में? आप अपना ओपिनियन #Shivin लिखकर कमेंट जरूर करें। अब बात कर लेते हैं मोहसिन की लाइफ से जुड़े कुछ अनजानी फैक्ट्स की। तो उन्हें ट्रैवलिंग और लिखने का बहुत शौक है और उनके फ्रेंड्स उन्हें प्यार से मोमो बुलाते हैं। वो वर्कआउट करने से ज्यादा साइकिलिंग और स्विमिंग करना ज्यादा प्रेफर करते हैं। मोहसिन ने एक बार ये रिश्ता क्या कहलाता है के दौरान कार्तिक की favourite dish kachori real life में भी टेस्ट कर ली थी। उन्होंने लाइफ में फर्स्ट टाइम कचौड़ी खाई होगी, पर रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग उसे खाकर उनकी तबीयत खराब हो गई थी। मोहसिन को अपने टीवी शो ये रिश्ता क्या कहलाता है के लिए बहुत सारे अवार्ड्स मिल चुके हैं और ये इंडियन टीवी इंडस्ट्री का पहला ऐसा शो रहा है जिसने 3000 एपिसोड्स कंप्लीट किए। आप कितना मिस कर रहे हैं मोहसिन को टीवी पर? अपना ओपिनियन कमेंट जरूर करें और उनके और दिव्या अग्रवाल के लेटेस्ट सॉन्ग को लेकर कितने एक्साइटेड हैं आप। तो ये थी एक छोटी सी लाइफ स्टोरी Mohsin Khan की लाइफ से। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि हाँ तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर करें। Thank you so much for watching this video. Stay connected, be happy.